केरेडारी प्रखंड मुख्यालय सभागार में आयोजित जिला विधिक सेवा प्राधिकार hazaribagh की ओर से विधिक सेवा सशक्तिकरण शिविर का आयोजन किया गया। आयोजन में जिला से आए हुए अधिवक्ता महेश कुशवाहा ने कहा कि प्रखंड परिसर में अगर लीगल कैंप लगाकर प्रखंडवासियों को कानून की सलाह दी जाए तो प्रखंड में सभी लोग शांति स्थापित के साथ रह सकते हैं तथा सरकार से मिलने वाली सुविधा को जन जन तक पहुंचाने के लिए सरकार की ओर से आने वाली योजनाओं से अवगत कराकर उनके सहभागिता को बनाया जा सकता है तथा कानूनी तरीके से योजनाओं को क्रियान्वयन में लाभ लिया जा सकता है तथा कानूनी सलाह अगर समुचित और सही ढंग से प्रखंडवासियों को मिलने से उनकी विकास की गति अधिक हो सकती है। सरकार अलग अलग योजनाओं का क्रियान्वयन करती है, लेकिन लोग इसका फायदा नहीं उठा पाते हैं। इस संबंध में प्रखंड ने विकास पदाधिकारी कृष्ण कुमार बेसरा ने कहा कि हम अपने तरीके से योजनाओं को लाभकारी बनाने का कार्य कर रहे हैं। अंचलाधिकारी राकेश तिवारी ने कहा कि कानूनी सलाह अति आवश्यक है। अगर कानूनी सलाह सही तरीके से लोगों को समझाई जाए तो सरकार की योजनाओं से लाभ उठा सकते हैं। इस कार्यक्रम में सामाजिक सुरक्षा पेंशन से 11 लोगों को स्वीकृति दी गई। वहीं बिरसा आवास योजना 3, प्रधानमंत्री आवास योजना 16, राशन कार्ड 11, सुकन्या योजना 4, मनरेगा 4 स्वीकृति देते हुए कुल 49 लोगों की यह सुविधा प्रदान की गई। इस मौके पर सांसद प्रतिनिधि बद्री नारायण सिंह, विधायक प्रतिनिधि सुरेश साव, प्रभारी खाद्य आपूर्ति पदाधिकारी रवि रजा, लिपिक उमेश राणा, बीपीओ श्याम वर्मा, नजीर बहादुर कुमार सहित मनरेगा कर्मी, आंगनबाड़ी सुपरवाइजर तथा जनप्रतिनिधि मौजूद थे। केरेडारी से संवाददाता ज्ञान कुमार पासवान की रिपोर्ट।